आप देख रहे हैं जालौन मेट्रो जनपद की आवाज।
चंबल संग्रहालय पंचनद द्वारा आयोजित चंबल शिखर सम्मेलन पाँच नदियों के महासंगम पर संपन्न हुआ। इस शिखर सम्मेलन में चंबल अंचल का समृद्ध इतिहास विषय पर एक दर्जन से अधिक विद्वानों शोधार्थियों ने अपने आलेख के जरिए नई बहस को जन्म दिया। चंबल शिखर सम्मेलन में इतिहासविद, स्थानीय विद्वानों, बुजुर्गों के मौखिक विचार और शोधार्थियों के शोध पत्रों के माध्यम से अंचल के इतिहास का गहन अध्ययन और विश्लेषण किया गया। चंबल की समस्याओं, उभरती जरूरतों और सामाजिक-आर्थिक चुनौतियों पर विचार साझा करने के साथ एकजुट होकर समाधान की दिशा में आगे बढ़ने का संकल्प लिया गया। शिखर सम्मेलन में चंबल का इतिहास, स्वाधीनता संग्राम, लोक संस्कृति, भारतीय सेना में चंबल का योगदान, खेल, सिनेमा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में चंबल का योगदान, पर्यटन, ऐतिहासिक स्थल, खेती-किसानी और महान विभूतियों पर चर्चा हुई। शिखर सम्मेलन से नई पीढ़ी यहाँ की गौरवशाली विरासत और इस क्षेत्र के समृद्ध इतिहास को रूबरू हो सकी। वक्ताओं ने कई वर्षों से चंबल संग्रहालय पंचनद द्वारा लोक संस्कृति, धरोहर, इतिहास, बोली, भाषा और ज्ञान की धारा को सहेजने और संरक्षित करने के प्रयास की सराहना की। विश्व प्रसिद्ध पुरातत्वविद, संग्रहालयवेत्ता और लेखक डॉक्टर डीपी शर्मा ने शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए विभिन्न स्थलों से इंडो ग्रीक शिलालेखों, सिक्कों और अन्य पुरातत्व सामग्रियों के संदर्भों से यहाँ की कई अनछुए पहलुओं को उजागर किया। वहीं घाटी के इतिहासकार और लेखक देवेंद्र सिंह चौहान ने सुविख्यात लेखक, राष्ट्रवादी पत्रकारिता के अग्रदूत, आज़ादी आंदोलन के महान लड़ाका, सांप्रदायिक सद्भाव के प्रबल समर्थक रहे कर्मवीर पंडित सुंदरलाल को जन्म दिवस पर स्मरण करते हुए चंबल घाटी का चीनी और नेपाली मुक्ति संग्राम में योगदानों को रेखांकित किया। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के शोधार्थी रमेंद्र सिंह ने चंबल घाटी के सकारात्मक योगदानों पर और कार्य किए जाने की वकालत की। चंबल शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता महाकालेश्वर प्रबंध समिति के अध्यक्ष बापू सहल सिंह परिहार ने की। संचालन डॉक्टर कमल कुमार कुशवाहा ने किया। चंबल संग्रहालय के महानिदेशक डॉक्टर शाह आलम राणा ने कहा कि सभी उपलब्ध सामग्री को पुस्तकाकार प्रकाशित किया जाएगा, जो कि शोधार्थियों के लिए एक महत्वपूर्ण दस्तावेज साबित होगा।
चंबल शिखर सम्मेलन को सफल बनाने में पुलकित बिंद्रा, प्रत्युष रंजन, मनोज सोनी, हरविलास यादव, मोनू ठाकुर, राहुल परिहार, रॉबिन परिहार, आदिल खान, शैलेंद्र परिहार आदि का योगदान रहा। इस अवसर पर गजेंद्र सिंह एडवोकेट, सुरेंद्र परिहार, मुकेश शर्मा, राजेश सक्सेना, विजतेंद्र गुप्ता, प्रदीप सिंह आदि गणमान्य लोग मौजूद रहे। इस अवसर पर चंबल संग्रहालय द्वारा प्रदर्शनी भी लगाई गई। जालौन मेट्रो संवाददाता अजीत उपाध्याय की रिपोर्ट।
जालौन मेट्रो न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि जालौन जनपद से जुड़ी खबर आप तक पहुँचे सबसे पहले।